जी अब लेक्चर के अगले हिस्से की तरफ चलते हैं। नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं हम, चैप्टर टेन। चैप्टर टेन किससे रिलेट करता है? एजेंसी से, ठीक है। Contract of agency. Contract of agency किसे कहते हैं? जब एक पर्सन किसी दूसरे पर्सन को अपॉइंट करता है, जब एक पर्सन किसी दूसरे पर्सन को अपॉइंट करता है कोई काम करने के लिए कि मेरे बिहाफ पे कोई काम करो, इसे कहते हैं एजेंसी रिलेशनशिप। इसे एजेंसी रिलेशनशिप क्यों कहते हैं? क्योंकि इसकी वजह से जो दूसरा पर्सन जिसको अपॉइंट किया जाता है वो एजेंट कहलाता है। जो दूसरा पर्सन जिसको अपॉइंट किया जाता है वो कौन कहलाता है? और जो पर्सन अपॉइंट कर रहा है उसे प्रिंसिपल कहते हैं। और इन दोनों का जो रिलेशनशिप है इसे एजेंसी रिलेशनशिप कहते हैं। यानी जब कभी एजेंसी रिलेशनशिप होगा इसमें एक प्रिंसिपल होगा, एक एजेंट होगा, और प्रिंसिपल ने अपने बिहाफ पे कोई काम करने के लिए एजेंट को अपॉइंट किया होगा। वो काम याद रखें कोई भी लीगल टास्क हो सकता है, कोई भी लीगल टास्क हो सकता है। बाज़ औक़ात वो कंटिन्यूइंग नेचर का काम होता है, बाज़ औक़ात वन ऑफ ट्रांजैक्शन होती है। जैसे अगर हम एग्जांपल्स की बात करें कि किन सिचुएशन में अपॉइंट किया जाता है नॉर्मल एजेंट को, तो एजेंट को किसी एक स्पेसिफिक ट्रांजैक्शन के लिए भी अपॉइंट किया जाता है। जैसे ही ट्रांजैक्शन खत्म हुई, एजेंसी रिलेशनशिप खत्म। इसकी एग्जांपल क्या है कि अगर हम किसी किसी को प्रॉपर्टी एजेंट अपॉइंट किया अपना, प्रॉपर्टी एजेंट बेसिकली क्या होते हैं? प्रॉपर्टी को खरीदने और बेचने के लिए। अगर आपने किसी डीलर से राब्ता किया और उसे कहा मेरी प्रॉपर्टी मूवेबल या इमूवेबल कोई भी प्रॉपर्टी हो सकती है, सेल कर दो या इवन बाय भी कर दो, बाय मेरे बिहाफ पे बाय कर लो, मेरे बिहाफ पे मेरी प्रॉपर्टी सेल कर लो, तो आप इसमें फिर क्या बन जाते हैं? प्रिंसिपल। और वो पर्सन क्या बन जाता है? एजेंट। और आप दोनों में रिलेशनशिप कौन सा क्रिएट हुआ? Agency relationship. अब ये रिलेशनशिप तब तक है जब तक वो सेल नहीं या परचेज नहीं कर लेता। जैसे सेल या परचेज हुई, एजेंसी रिलेशनशिप खत्म। लेकिन अगर आप किसी को अपॉइंट करते हैं कि भाई हमारी शॉप है, आप हमारे एम्प्लॉय हैं, ठीक है, हमारी गैर हाजिरी में आपने इस शॉप को मैनेज करना है, तो जो जितने भी एम्प्लॉयज होते हैं एम्प्लॉयर के या मैनेजर्स होते हैं, वो उसके क्या हैं? एजेंट है।
उसके एजेंट है। अब वो कंटिन्यूइंग नेचर के एजेंट है, यानी वो किसी एक ट्रांजैक्शन के लिए नहीं है, भाई रूटीन में। जैसे पाकिस्तान में अगर आप देखें बहुत सी फॉरेन कंपनीज की ब्रांचेस हैं। अब जैसे केएफसी की एग्जांपल है, अब जो केएफसी का मालिक है वो खुद तो आके नहीं बैठा हुआ ना पाकिस्तान, तो यहाँ पे उसका बिजनेस कैसे चल रहा है? एजेंट चला रहे हैं। अच्छा, जो एजेंट चला रहे हैं तो जो भी प्रॉफिट होता है एजेंट अपनी जेब में रख ले। क्यों एजेंट कह रहा है मैं ट्रांजैक्शन कर रहा हूं भाई, भाई कर तुम रहे हो लेकिन अब, अब किसी और के बिहाफ पे कर रहे हो, तो जिसके बिहाफ पे कर रहे हो असल ट्रांजैक्शन का जिम्मेदार वो है। प्रॉफिट हुआ प्रॉफिट उसका, लॉस हुआ लॉस उसका, आप तो दरमियान में मिडल मैन हो। अब इसी तरह फर्ज कीजिए अगर हमने किसी को अपॉइंट किया एजेंट के तौर पे कि तुम हमारी प्रॉ-, हमारे बिहाफ पे प्रॉपर्टी बाय करो, और वो प्रॉपर्टी बाय करता है, बताइए अब पैसे किसने अदा करने हैं? जो दूसरी तरफ जिस पार्टी ने हमें प्रॉपर्टी सेल की है उसको पैसे किसने अदा करने हैं? प्रिंसिपल ने कि एजेंट ने? प्रिंसिपल ने। क्यों भाई? सारी बातचीत तो उसके साथ एजेंट ने की है, प्राइस डिसाइड उसके साथ एजेंट ने की है, डील फाइनल एजेंट ने की है, प्रिंसिपल क्यों? प्रिंसिपल के बिहाफ पे की है। यही कंसेप्ट मेन सबसे अहम कंसेप्ट जो है ना पूरे कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी का, वो ये कि जब कभी एजेंट को अपॉइंट किया जाएगा, एजेंट जो काम करेगा वो खुद अपना जिम्मेदार नहीं होगा उस कामों के लिए, क्योंकि वो प्रिंसिपल के बिहाफ पे काम कर रहा है, तो उसके जितने भी एग्रीमेंट्स होंगे वो उसके ऊपर लायबल नहीं है। किसके ऊपर लायबल है? प्रिंसिपल के ऊपर। ये मेन कंसेप्ट है एजेंसी का जो आपको समझाना चाह रहा है। हाँ, इसमें कोई ट्विस्ट है एक दो। सबसे बड़ा ट्विस्ट क्या है? जब एजेंट कोई शरारत करता है, जब एजेंट कोई शरारत, हमने उसे कहा था भाई प्रॉपर्टी खरीदना है बस पचास लाख तक की, वो साठ लाख का एग्रीमेंट करा है। तो एक कंसेप्ट है प्रिंसिपल और एजेंट का, एक कल कंसेप्ट हमने पढ़ना है अथॉरिटी ऑफ एजेंट का, जिसमें हम ये पढ़ेंगे कि एजेंट को जो भी अथॉरिटी दी जाए, जिस काम के लिए ऑथोराइज किया जाए, उसे चाहिए कि वही काम करे, उस अथॉरिटी के अंदर अंदर रह के काम करे, अपनी अथॉरिटी से एक्सीड ना करे। लेकिन आज के लेक्चर में हमने सिंपल कंसेप्ट स्टडी करना है और इसकी कुछ एग्जाम्पल, बस ज्यादा डिटेल में नहीं जाना हमने। एजेंट समझ आ गई क्या है? पर्सन एम्प्लॉयड, जिसको एम्प्लॉय रखा गया, एंगेज किया गया है, employed or engaged to do acts and make contracts. किसके लिए? किसके लिए एक्ट्स करने के लिए? प्रिंसिपल के लिए। किसके बिहाफ पे कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है? For another person. ये जो अनदर पर्सन है इसको क्या कहते हैं? प्रिंसिपल। प्रिंसिपल। और ये जो पर्सन जिसको एम्प्लॉय किया गया है ये एजेंट है।
क्लियर हुई है बात? एग्जाम्पल्स क्या है, किन किन सिचुएशन में प्रिंसिपल एजेंसी रिलेशनशिप, और भी बहुत सिचुएशन है हमारे सिलेबस की हद तक ये तीन काफी है कंसेप्ट समझने के लिए। अगर हमने किसी को प्रॉपर्टी बाय या सेल करने के लिए एंगेज किया, वो हमारा एजेंट है। किसी को हमने रेंट कलेक्ट करने के लिए, जैसे हमारी पूरे शहर में फर्ज कीजिए कि, अ, बीस दुकानें हैं और हमने वहां पे हर महीने रेंट कलेक्ट करना होता है। अब सारे जाहिर है आपको पता है एक ही दफा पैसे नहीं देते, कुछ बहाने भी करते हैं, सर आज नहीं कल ले ले, कल नहीं परसों आ जाए। तो हमने एक बंदे को रखा ही इस काम के लिए कि वो पूरा महीना रेंट कलेक्ट करके हमें पैसे दे देगा। अब जो वो रेंट कलेक्ट कर रहा है तो क्या रेंट कलेक्ट करके अपनी जेब में रख लेगा? नहीं, हमारे बिहाफ पे कर रहा है, वो हमें पैसे अदा करेगा। इसके लिए भी एजेंट रखा जा सकता है। और जो सबसे कॉमन एग्जाम्पल है, इसको तो खास तौर पे आप स्टैरिक मार्क कर लें, टू मैनेज his shop या मैनेज बिजनेस। ओनर बिजनेस को मैनेज करने के लिए किसी को भी अपना मैनेजर या एम्प्लॉय रखता है, तो वो जो मैनेजर या एम्प्लॉय है वो कौन है? एजेंट। और जे-, जो ओनर है वो प्रिंसिपल है। भाई ये बात समझ आ गई एजेंट की डेफिनेशन। प्रिंसिपल क्या है? Person for whom act is done, जिसके लिए एक्ट किया जाए, जो एक्ट करता है, जिसके लिए एक्ट किया जाए प्रिंसिपल। जो एक्ट करता है, जिसके लिए एक्ट किया जाए प्रिंसिपल। ठीक, आगे चले, कह रहे प्रिंसिपल चूंकि ये एग्रीमेंट हो रहे, अब एक कानूनी नुक्ता सुने, एग्रीमेंट कर एजेंट रहा है लेकिन सरकारी तौर पे ये कॉन्ट्रैक्ट किसका हुआ? तो बताइए वो जो हमने रूल पढ़े थे कंपिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, सोच के मुझे बताइएगा वो एजेंट पे लगने चाहिए प्रिंसिपल पे के दोनों पे? प्रिंसिपल पे। प्रिंसिपल का कंपिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट होना जरूरी है क्योंकि उसके नाम पे कॉन्ट्रैक्ट हो, एजेंट का कंपिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट होना जरूरी नहीं। क्यों जरूरी नहीं है?
क्योंकि वो कर, कर ही नहीं कर रहा कॉन्ट्रैक्ट।
उसके नाम पे कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो रहा। तो अब क्वेश्चन पूछ लेगा, क्या माइनर प्रिंसिपल हो सकता है?
नो सर,
हमने कहना नहीं। क्या माइनर एजेंट हो सकता है? हमने कहना यस। वो कहेगा person of unsound mind principal हो सकता है? हमने कहना नहीं, रीजन लिख दीजिएगा, प्रिंसिपल के नाम पे कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, उसका कंपिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट होना जरूरी है। वो कहेगा अनसाउंड माइंड एजेंट हो सकता है? हम कहेंगे हाँ, आगे रीजन लिख दीजिएगा, क्योंकि वो अपने नाम से कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहा, खुद जिम्मेदार नहीं है। ये बात समझ आ गई।
चलिए आगे चलते हैं। अच्छा, जब हम ये कहते हैं ना कि ये काम नहीं हो सकता, जैसे हम कहते हैं कि एक पर्सन किसी दूसरे को लीगल प्रोसीडिंग से नहीं रोक सकता, तो इसका ये मतलब नहीं होता कि वो रोक कोशिश ही नहीं कर सकता, कर सकता है, लेकिन उसकी कानूनी हैसियत, अगर एग्रीमेंट हो जाता है तो उसकी कानूनी हैसियत कोई नहीं होगी। जब हम कहते हैं ना कि प्रिंसिपल को कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, माइनर को प्रिंसिपल नहीं हो सकता, इसका यह मतलब नहीं है कि कोई माइनर एग्रीमेंट कर ही नहीं सकता, वो झूठ बोल के कर तो सकता है, कर तो सकता है, करना नहीं चाहिए, कर तो सकता। सोच के मुझे बताइएगा, अगर एजेंट माइनर है, प्रिंसिपल मेजर है, कोई प्रॉब्लम है आपको? कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों मेजर हो, बहुत अच्छी बात, एक माइनर एक मेजर है। अगर एजेंट माइनर है, प्रिंसिपल मेजर है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन अगर एजेंट मेजर है और प्रिंसिपल माइनर है, अब बताइए, अब प्रॉब्लम है। अब क्या प्रॉब्लम? क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट प्रिंसिपल के बिहाफ पे होता है, प्रिंसिपल का कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट होना जरूरी है, प्रिंसिपल कॉम्पिटेंट टू कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। लॉ कहता है ऐसी सिचुएशन में चूंकि माइनर लायबल हो ही नहीं सकता किसी चीज के लिए, तो एजेंट लायबल होगा। कौन लायबल होगा? एजेंट लायबल होगा। तो ये आपको पॉइंट समझ आया? माइनर एजेंट हो सकता है, प्रिंसिपल नहीं हो सकता। माइनर एजेंट हो सक-, माइनर एजेंट हो सकता है, प्रिंसिपल नहीं हो सकता। अगर माइनर प्रिंसिपल है तो वो लायबल नहीं है, बल्कि एजेंट लायबल होगा। वो लायबल नहीं है बल्कि एजेंट लायबल होगा। ये बात समझ आ रही है? नहीं समझ आई बात? आगे बात चलिए, अब आगे चलते हैं। ये भी हो गया, who can be agent? Any person. क्या कोई माइनर या अनसाउंड माइंड एजेंट हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, लेकिन अगर वो है तो वो किसी चीज का जिम्मेदार कोई नहीं होगा। अगर वो काम शाम नहीं करता तो जिम्मेदार नहीं होगा। जिम्मेदार कौन होगा? ठीक है, हु कैन बी एजेंट और हु कैन बी प्रिंसिपल या who can appoint agent. Who can appoint agent का मतलब क्या है? हु कैन बी प्रिंसिपल। कौन हो सकता है प्रिंसिपल? जो मे-, मेजर है और साउंड माइंड है, वही प्रिंसिपल हो सकता है। भाई कुछ बात समझ आई? हमने अभी तक क्या सीखा? हमने डेफिनेशन सीखी एजेंट की, प्रिंसिपल की, हमने दूसरे नंबर पे कुछ एग्जांपल्स देखी एजेंसी रिलेशनशिप जिनमें क्रिएट होता है, और हमने देखा कि एजेंट कौन बन सकता है और प्रिंसिपल कौन बन सकता है। एक दो छोटी छोटी चीजें आपको बता रहा है। एजेंट प्रिंसिपल के बिहाफ पे निगोशिएट करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है। इसीलिए असूली तौर पे जब भी एजेंट कोई कॉन्ट्रैक्ट करेगा उसके ऊपर लाइबिलिटी एजेंट की नहीं होगी, प्रिंसिपल की होगी। लेकिन, लेकिन अगर प्रिंसिपल माइनर है या अनसाउंड माइंड है फिर लाइबिलिटी वापस एजेंट की आ जाएगी। ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के केस में normal rule, normal rule, breach of contract के केस लायबल है, प्रिंसिपल लायबल, एजेंट लायबल नहीं है, क्योंकि उसके वो नहीं। और फिर ये आप पहले कंसेप्ट पढ़ चुके हैं एग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन में, याद है क्या? एजेंसी, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी में कंसिडरेशन होना लाजमी। अगर कोई मुफ्त में हमारा एजेंट बन जाए, हमारा एजेंट बना ले, कोई पैसे देने की जरूरत, क्या वो एग्रीमेंट करेगा वैलिड होंगे? बिल्कुल। कंसिडरेशन कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी में लाजमी नहीं है। ये पढ़ा है ना एग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन में, तीन एग्जांपल्स पढ़ी थी, मैंने कहा था दो निकल गई, एक बाद में पढ़ेंगे, वो अब वक्त आ गया जब बाद वाला है। तीन एग्जाम्पल, गारंटी, बेलमेंट और एजेंसी। क्लियर जी? कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो? दोनों माइनर तो कोई भी लाइबल नहीं होंगे, अब जिसने कॉन्ट्रैक्ट किया वो खुद भुगते। हाँ, माइनर होगा वो कभी भी प्रिंसिपल नहीं हो, इसका ये मतलब नहीं है कि वो प्रैक्टिकली प्रिंसिपल नहीं हो सकता, इसका मतलब है वो लीगली प्रिंसिपल नहीं होगा, लीगली। और अगर कोई बना देते हैं किसी को तो उसका एग्रीमेंट की कानूनी हैसियत कोई नहीं होगी, वो एजेंट ही लाइबल होगा। भाई क्लियर हो गया जी? अच्छा, आपने टेस्ट योर अंडरस्टैंडिंग आपने लाजमी अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। कल वाली कुछ स्टूडेंट्स ने की है, कुछ ने नहीं की, लेकिन अभी चूंकि आगाज है तो मैं भी ज़्यादा सख्ती नहीं कर रहा, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ज़्यादा सख्ती होना शुरू हो जाएगी। अभी मैं सिर्फ आपकी आदत बना रहा हूँ। आज का लेक्चर यहाँ पे ख़त्म करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।